एक्सपर्ट्स हमें बताते हैं कि एक रूल है जिसे कहते हैं 80-20 रूल। आप देख सकते हो कि जो काम और कोशिश हम लोग करते हैं, मान लीजिए हमने 100% एफर्ट लगाए, दिखाया गया वो 100 में से 20% एफर्ट से, मतलब 20 टका कोशिश ऐसी होती है कि वो 20% कोशिश से 80% रिजल्ट आते हैं। मतलब हम जो कोशिश कर रहे हैं वो कोशिश में 20% हमारी ऐसी स्मार्ट कोशिश होती है, हमारी ऐसी चीज़ होती है जिसकी वजह से हमारे 80 टका काम होते हैं और बाकी 80% काम से सिर्फ 20% रिजल्ट आते हैं। मतलब क्या? मतलब ये है कि आपको देखना है कि जो पढ़ाई करनी है वो पढ़ाई में सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ कौन सी है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, नॉलेज पॉइंट ऑफ व्यू से, अंडरस्टैंडिंग पॉइंट ऑफ व्यू से। कोई एक चीज़ होती है, अगर वो बात आप समझ लें तो वो चीज़ से पूरा टॉपिक मास्टर की की तरह ओपन अप होता है। तो हमारा ये कायदा है कि जब टाइम खास तौर से कम है, कई सारे बच्चे होते हैं जो एग्ज़ाम टाइम पर ही पढ़ाई शुरू करते हैं। अब वो क्या कर सकते हैं, हम कहते हैं कि आप ये चीज़ याद रखिए, प्रायोरिटाइज करना। जैसे मिसाल के तौर पे इस्लाम में सबसे अहम चीज़ क्या है? हमारा ईमान है। अगर हम इबादतों की बात करें, सबसे अहम इबादत कौन सी है? नमाज है। तो हम देख रहे हैं कि सबसे अहम इबादतों से सबसे बड़े रिजल्ट्स होते हैं और अल्लाह ताला ने यही बात बताई हमें। तो ये चीज़ के अंदर इम्पोर्टेंस के एतबार से, अहमियत के एतबार से हमें काम करना चाहिए। आप बताओ, अगर आपके पास मिसाल के तौर पर एरोप्लेन में आप जा रहे हो, आपको 30 किलो लगेज अलाउड है, आपके पास 30 किलो लगेज अलाउड है, वो 30 किलो में क्या डालोगे आप? क्या घर का फर्नीचर डाल दोगे उसके अंदर? नहीं। तो हम देखते हैं कि वो 30 केजीज में क्या चीज़ सबसे इम्पॉर्टेंट है कि भाई मैं सफ़र में जा रहा हूँ, मुझे टूथब्रश चाहिए, मुझे आ, कपड़े चाहिए, मुझे ये ये अहम चीज़ चाहिए, एक टावल चाहिए, तो जो अहम चीज़ें हैं वो पहले डालेंगे। उसी तरह से जब एग्ज़ाम्स की तैयारी करते हैं तो कुछ बच्चे होते हैं वो डायरेक्टली बुक उठाते हैं, फर्स्ट पेज से पढ़ना शुरू करते हैं, टुक टुक टुक। अब वक्त कम पड़ता है और वक्त कम पड़ने के बाद क्या होता है कि कई बार 100% वो ख़त्म नहीं कर पाते हैं, वो शुरू का 30% पढ़ चुके हैं। अब वो 30% पढ़ने की जगह अगर वो अहम अहम चीज़ें अगर पढ़ते तो उनको हो सकता है कि 80% जो रिजल्ट आना है वो 20% जो कोशिश से होता है वो 20% सबसे पहले करना है। मतलब सबसे अहम चीज़ सबसे पहले, याद रहेगा ये कायदा इंशाल्लाह। यही कायदा है, चाहे आप ऑफिस का प्रिपरेशन कर रहे हैं, चाहे बिजनेस के अंदर कोई बात कर रहे हैं, चाहे कोई छोटा सा बच्चा एग्जाम की तैयारी कर रहा है, सबसे अहम चीज़ सबसे पहले।
मान लीजिए मिसाल के तौर पर कोई आपसे मिलने आ रहा है, कपड़े पे थोड़ी धूल लग गई है और रास्ते में कोई बहुत बड़ा गटर खुला है। अब आप उससे कहते हो कि अरे तुम्हारे कपड़े पे धूल लग गई है, झटको झटको भाई। अब वो कपड़े झटक रहा है, झटकते अगर वो होल में गिर गया तो वो और गंदा होके निकलेगा। तो हम कहते हैं कि पहले सबसे अहम चीज़ बताओ, पहले बताओ देखो ये होल है, इसमें गिर नहीं जाना, फिर बोलना कि कपड़े पे धूल लग गई है वो पहले साफ कर दीजिए। तो हम देख रहे हैं ये एक बहुत इंपॉर्टेंट रूल है, अल अहम फल मुहिम, अकॉर्डिंग टू इंपॉर्टेंस, अहमियत के मुताबिक।